इस बार 13 मेरा की जगे मैरिट पर टिकेट दिये जाएंगे। टिकेट आवंटन शुद्ध रूप से मैरिट पर होगा और होना भी मैरिट पर ही चाहिए। ये 13 मेरा करके जो विवाद पैदा होता है उसे खत्म कर दो। जो धरातल पर मजबूत है जिनकी जीत की संभावना है उसे आधार बनाकर टिकेट बाटे जाएंगे ये बयान कॉंग्रिस के दिगज नेता सचिन पाइलेट का है राजस्तान में इस साल के अंत में विधान सबा चनाव होने है तैयारी अपने चरम पर है सबी पाटियों ने जोरो शोरो से तैयारिया शुरू कर दी है लेकिन इस बीच राजस्तान के पूर्व उपमुख्य मंतरी और कॉंग्रिस नेता सचिन पाइलेट ने अपनी पाटी के प्लैन को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है और बताया कि चनाव में कॉंग्रिस के नेताओ को टिकेट देगी इसके साथ ही उन्होंने दावा किया कि हम कॉंग्रिस कारेकरताओ के दम पर सरकार बनाएंगे सचिन पाइलेट ने कहा मुझे लगता है कि पाटी बहुत जल्द इस पर नेड़न लेगी टिकेट वित्रण के मांदंड पर पूछे गए सवाल के जवाब में पाइलेट ने कहा हमें चनाव हर हाल में जीतना है सचिन पाइलेट ने सुमबार को कहा कि आगामी विदान सबाद चनाव में पार्टी सिर्फ जिताओ उम्मीदवार को ही टिकेट देगी जैपुर में समबादाताओं से बादचीत में पाइलेट ने कहा कि इस बार शुद्ध रूप से योग्यता के आधार पर टिकेट वित्रण होगा और उन्हीं लोगों को टिकेट दिया जाएगा जो धरातल से जुड़े हैं और जिनकी जीतने की उम्मीद है इस दोरान सचिन पाइलेट ने एक बार फिर राजस्थान में सरकार बनाने का दावा किया और कहा कि कॉंग्रिस पार्टी अपने कारेकरताओं की ताकत से फिर से सरकार बनाईगी कारेकरताओं को पार्टी की सबसे बड़ी पूंजी बताते हुए पाइलेट ने कहा कि अगर हमारे कारेकरता मजबूत रहेंगे तो हमें जीतने में कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इसके साथ इस अचिन पाइलेट ने टिकेट नहीं मिलने वालों से भी खास अपील की उन्होंने कहा कि जिने टिकेट नहीं मिलेगा वो उस उम्मीदवार का समर्थन करे जिने पार्टी ने अपना प्रत्याशी बनाया है आगे उन्होंने कहा कि टिकेट वित्रण में नौजवान, अनुसोचित जाती, अनुसोचित जन जाती, दलत, OBC, अलप संक्यक सब लोगों को हम प्रात्मिक्ता देंगे लेकिन जीतने की संभावना को हम अंदेखा नहीं कर सकते हैं अब देखने लाएगी होगा कि पाइलेट के इस नए बयान से BJP जनता के सामने कोई नया वीजन रख पाएगी या नहीं बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दा नगरी निउस मैं सिद्धिका मनोहर सोनी आपके साथ शुक्रिया